जनकपुर्धाम उपमान अगर पालेकाले चाड़ा पसु जोपाया को वेवस्थापन गर्न गोउसाला बनाये पनी चाड़ा पसु जोपाया को वेवस्थापन प्रभावकारी हुना सकेको सहिना सड़क मा जता तते भेटीने चाड़ा जोपाया का कारण सवारी आवा गमन मा बाधा पुगनु का साथे दुरगटना को जोखिम समेट बढ़े को छाए मधेश प्रदेश को राजधानी जनकपुरधाब मा पांच बर्स यता सवारी साधन तथा मानिशरु को आवा गमन मा ब्रिद्धी भये पची चाप बढ़े को छा सडक सुधार भये पची आउजाओ मा सहस्ता भये पनी सडक छेकेर बस ने छाड़ा पसु चोपाया का कारण याती ले समस्या हुने गरे को छ त्यसोत छाड़ा पसु चोपाया कारण कति बेला दुरगटना हुने हो भन्न सकी न दुधालो गाई हुदासम घर में पालनेर पची बजार छेत्र मा लियायर चाड़ने प्रविर्ती बढ़ते गए पची पसु चोपाया बजार का मुखे चोक सडक तथा बस पार्क छेत्र मा सडक छेकेर बसे का देखिन छन ट्राफिक प्रहीलाई चाड़ा चोपाया को वेवस्थापन गर्ना निकै समस्या छ यही साउन एक गत्य बाटा शुरू भय को गउसाला मा असी वटा चाड़ा पसु चोपाया समातेर राखिये को छ जस्मधे अर्तिस वटा चाड़ा पसु चोपाया का धनी बाटा एक लाख पच्छतर हचा रुपेया जरिवाना समेत असुल गरिये को छ जनकपुर धाम उपमहानगर ले स्वक्षनगर बनावना तथा चाड़ा पसु चोपाया वाटा हुनसतने दुरघटना निवनी करन को लागी 46 लाख को लागत मा एक से चाड़ा पसु चोपाया राखने चमता को गउशाला समेत निर्मान गरेको छ रेक देखको लागी पसु चिकिसक सहित साथ जना करबचारी खटाईएको उपमहानगर को गउशाला बेवस्थापन मा मास्रिक 10 लाख रुपिया भन्दा बढ़ी रकम खर्च हुन्छ तरपनी जथाभावी चाड़ने पसु चोपाया नियंत्रन हुनसके को छहिना चाड़ा चोपाया समात्ना नगर प्रहडी परिचालन गरेको उपमहानगर ले सड़क मा जथाभावी चाड़ने पसु चोपाया धनी माथी 5,000 रुपिया सम्मको जरिवाना तोकेको छ कांतिपूर समाचार का लागी अमर कांते ठाकूर जनकपुर्धाम धनुसा झाल